नमस्कार बच्चों, कैसे हो? अच्छे हो ना? मेहंदी स्कूल द्वारा आयोजित ऑनलाइन क्लास में सभी बच्चों का खूब खूब स्वागत करती हूँ। तो बच्चों, आज हम कौन सी कक्षा लेंगे? आज हम कक्षा चौथी, कौन सी कक्षा लेंगे? कक्षा चौथी। और कौन सा विषय लेंगे? हिंदी। तो आज क्या सीखेंगे बच्चों? आज हम इकाई तीसरी, कौन सी इकाई तीसरी, जिसका नाम है गिनती एक से बीस तक। तो शुरू करने से पहले बच्चों, हम अगले तास में हमने क्या सीखा और क्या हमने समझा, उसकी थोड़ी बातचीत कर लेते, फिर शुरुआत करते हैं। तो अगले तास में हमने पाठ्य पुस्तक में से एक से बीस की गिनती ली थी, ली थी ना? उसमें अच्छी तरह से पाठ्य पुस्तक में गिनती का हमने गान भी किया था और सभी बच्चों ने अच्छी तरह से एक से बीस की गिनती है वह सीख ली थी, सीख ली थी ना? आपको सिर्फ गिनती आधारित जो खाली जगह है वह भरनी है। तो हमने अच्छी तरह से एक से बीस तक की गिनती सीख ली थी। तो आज हम इकाई तीसरी, जिसका नाम है गिनती एक से बीस तक, आज हम किस में सीखेंगे? आज हम आपकी जो स्वापोती है उसमें हम सीखेंगे। तो चलो बच्चों, गिनती की शुरुआत करने से पहले हम कुछ नया लेंगे। तो गिनती की शुरुआत करने से पहले हम एक सुविचार प्रस्तुत करेंगे। यहाँ पर एक सुविचार दिया हुआ है, उसे पहले एक बार समझेंगे। शुरुआत करने से पहले हम एक सुविचार है उसे बराबर से समझेंगे। तो यह हिंदी में है, संघर्ष करते हुए मत घबराना, क्योंकि संघर्ष के दौरान ही इंसान अकेला होता है। सफलता के बाद तो सारी दुनिया साथ होती। तो यह सुविचार है बच्चों। सुविचार के बारे में थोड़ी मैं बातें आपको बताती हूँ और आपको ध्यान से क्या करना है, सुनना है सुविचार को कि सुविचार यानी अच्छे विचार। यहाँ पर लिखा है कि संघर्ष करते हुए मत घबराना, क्योंकि संघर्ष के दौरान ही इंसान अकेला होता है और सफलता के बाद तो सारी दुनिया साथ होती है। तो यहाँ पर बच्चों संघर्ष की बात की गई है कि जब हम संघर्ष करते हैं तो हमें कभी भी मुश्किली, हमें मुश्किल के समय में, वक्त में हमें कभी भी अपनी हिम्मत है वह हारनी नहीं चाहिए, हमें घबराना नहीं चाहिए। हमारे संघर्ष के दौरान जब हम हमारे जीवन में कोई भी मुश्किलें आती है तो हमें अकेले ही उसका सामना करना चाहिए। और जिस प्रकार यहाँ पर दूसरा यह बात की गई है कि सफलता के बाद तो सारी दुनिया साथ होती, यानी हमारे जो मुश्किल समय यानी संघर्ष होता है तब हम अकेला ही सामना हमें करना पड़ता है, और जब हमारी सफलता होती है तब हमारे साथ सभी लोग होते हैं। इस प्रकार बच्चों यह सुविचार के माध्यम से आप अच्छे विचार आपके जीवन में आए, अच्छी बातें आप सीख सके, इसलिए यहाँ पर सुविचार को प्रस्तुत किया है। एक बार और दोहराते हैं और संघर्ष करते हुए मत घबराना, क्योंकि संघर्ष के दौरान ही इंसान अकेला होता है और सफलता के बाद तो सारी दुनिया साथ होती है। तो आपने ये सुविचार के माध्यम से बच्चों यह अच्छी अच्छी बातें आपके जीवन में सीख सको, यही हमारा उद्देश्य है। तो बच्चों सुविचार आपने अच्छी तरह से समझ लिया होगा और यही बातें आपको जीवन में आगे अच्छी तरह से याद रखनी होगी। अब हम बच्चों हम आगे बढ़ते हैं हमारे अभ्यास की तरफ। यहाँ पर गिनती। क्या है यहाँ पर? गिनती। तो यही इकाई का नाम क्या था? गिनती। हमारी एक से दो इकाई है, वह हमारी जो स्वाप होती है उसमें और पाठ्य पुस्तक में पूर्ण हो चुकी है, पूर्ण हो चुकी है ना। तो हम एक बार याद कर लेते हैं कि हमारी जो पहली इकाई है उसका नाम क्या था? सभी बच्चों को ध्यान से सोचना होगा कि पहली इकाई का नाम क्या था। पहली इकाई का नाम था नई राह। क्या था? नई राह। और दूसरी इकाई का क्या नाम था? बढ़ते कदम। तो आपने पहली इकाई और दूसरी इकाई में बहुत सारी बातें सीख ली होगी। पहली इकाई में तो फलों के नाम, सब्जी के नाम, पक्षियों के नाम, पेशेवर के नाम आदि नाम थे थे ना। और यह नाम आधारित आपको खाली जगह, वर्गीकरण आदि था। तो आपने अच्छी तरह से हिंदी में फलों के नाम, सब्जी के नाम, पेशेवर के नाम याद रह चुके होंगे और आपने सीख भी लिया होगा। और दूसरी इकाई की बात करें तो उसमें यह, वह, दूर के व्यक्ति के लिए किसका संबोधन, नज़दीक के व्यक्तियों के लिए कौन सा संबोधन, पास के व्यक्तियों के लिए कौन सा संबोधन आदि आपने सीख लिया होगा। और तीसरी इकाई यानी गिनती, उसमें एक से बिन एक से बीस तक की गिनती अंक और शब्द में दोनों में आएंगी बच्चों। तो आपको अंक में और शब्द में दोनों में याद रखना है। यह इकाई आपको समझने में बहुत मजा आएगा, क्योंकि यह इकाई में एक से बीस तक की गिनती है, वह पहले हमने तो सीख ली थी, सीख ली थी ना। हमारे जो पहले सत्र में हमने गिनती भी अच्छी तरह से एक से बीस सीख ली थी, इसलिए कई बच्चों को एक से बीस की हिंदी गिनती आती हो होगी, आती होगी ना? अंक और शब्दों में दोनों में हिंदी गिनती एक से बीस तक की आती होगी। अब क्या करना है बच्चों? अब यह गिनती आधारित हमें सीखना है। मुझे पता है कि आपको जो पाठ्य पुस्तक में जो गीत था उसे हमने अच्छी तरह गान किया था, किया था ना? आपको गीत को पढ़ने में बहुत मजा आया होगा, आया होगा ना? और सभी बच्चों को यह गीत याद भी रह गया होगा, अभिनय गीत याद रह गया होगा ना? अब आगे कुछ नया सीखना है ना? तो चलो बच्चों, हम आगे कुछ नया सीखते। यहाँ पर गिनती है एक से बीस तक की। कितनी गिनती है? एक से बीस तक की। तो यहाँ पर हम पहले शांति से सूचना को बराबर से पढ़ते हैं। क्या करते हैं? पढ़ते हैं। तो कई बच्चे अभी भी ऐसे हैं जिन्हें हिंदी पढ़ना और हिंदी लिखना नहीं आता है। तो ऐसे बच्चों से मेरा खास अनुरोध है कि आपको अभी भी हिंदी में दिक्कत हो रही हो तो आप हर रोज घर पर हिंदी जो शब्द होते हैं वह लिखो, हिंदी वर्णमाला, हिंदी व्यंजन आदि लिखो और पढ़ पढ़ो। तो आप इस प्रकार घर पर प्रैक्टिस करोगे तो मुझे आशा है कि आपको पंद्रह दिनों के अंदर हिंदी पढ़ना और लिखना अच्छी तरह से आ जाएगा। इसलिए जिन बच्चों को हिंदी पढ़ना और हिंदी लिखना अभी भी नहीं आता और कई ऐसी हिंदी शब्द है जिसमें लिखने में उसे दुविधा होती हो, दिक्कत होती हो, तो आप वो शब्द की अधिक से अधिक बार लिखने की प्रैक्टिस कीजिए। आप अधिक बार लिखोगे तो आपको जरूर याद रह जाएगा। तो हम शुरुआत करते हैं अंकों का अनुलेखन। हमने हमारी चैप्टर है, इकाई है तीसरी, उसमें हमने बात की थी कि अनुलेखन। तो कई बच्चे को यह भी मालूम नहीं है कि अनुलेखन यानी क्या।
कई ऐसे बच्चे हैं जो एक दिन वीडियो देखते और एक दिन नहीं देखते। तो अनुलेखन यानी देख देख कर कोई भी वाक्य, शब्द आदि लिखना उसे अनुलेखन कहते हैं। तो यहाँ पर लिखा है कि अंकों का अनुलेखन कीजिए। यहाँ पर किसका है? अंकों का। तो यहाँ पर आपको देख देख कर अनुलेखन लिखना है। यहाँ पर देखिए, पहला अंक है, हम पढ़ते हैं। आपको क्या करना है? आपको मेरे साथ पढ़ना है। क्या करना है? एक बार मेरे साथ अच्छी तरह से पढ़ना है। आप मेरे साथ पढ़ोगे तभी आपको बच्चों याद रहेगा और अच्छी तरह से आप घर पर भी जब भी कोई भी आपको गृह कार्य में देगा तो वह आपको लिखकर बोलकर आप लिखो ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए और याद रह जाए। तो आपको अभी पढ़ना है और लिखना है घर पर। तो यहाँ पर आपको बच्चों पेंसिल से ही लिखना है, पेन से नहीं। कई बच्चे क्या करते हैं, इसे पेन से लिख डालते हैं, तो कोई भी गलती होती हो तो वह नहीं ठीक होती। इसलिए आपको अभी पेंसिल से अच्छे अक्षरों में लिखना है। यहाँ पर बच्चों आपको पांच लाइनें खींचनी है। पांच अथवा चार लाइन है, वह आपको अच्छी तरह से ड्रॉ करनी होगी स्केल की मदद लेकर। कई बच्चे क्या करते हैं कि यह लिख डालते हैं, यह लाइन अच्छी तरह से नहीं खींचते। तो आपको पहले से ही अक्षर अच्छे लिखने होंगे। हम शुरुआत करते हैं। एक, यहाँ पर पहली गिनती कौन सी है? एक। हिंदी में पहला अंक कौन सा है? एक। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है पेंसिल से? एक। कितनी बार लिखना है? पांच बार। कितनी बार? पांच बार। दूसरा है, दूसरा अंक है दो। कौन सा अंक है दूसरा? दो। तो दो के बाद कौन सी गिनती आती है? अगर आपको ऐसा भी प्रश्न पूछा जाए तो आपको याद रखना है। दो के बाद कौन सी गिनती आती है? तीन। अगर ऐसा प्रश्न पूछा जाए कि दो से पहले कौन सी गिनती आती है? एक। तो आपको ऐसी छोटी छोटी बातें भी आपको याद अच्छी तरह से रखनी है। ऐसा नहीं है कि गिनती का जो चैप्टर है वो गिनती ही आएगी। आपको एक, दो, तीन, चार इस प्रकार आपने लिख डाली, क्योंकि आपको गिनती तो आपने अच्छी तरह से सीख ली, लेकिन गिनती बीच में की गिनती, पहले की गिनती, बाद में गिनती, यह अच्छी तरह से सोच समझकर आपको लिखना है। तो यहाँ पर पूछा जाए कि दो के बाद कौन सी गिनती आती है, तो दो के बाद तीन की गिनती आती है। तीन के बाद कौन सी गिनती आती है बच्चों? चार। कौन सी गिनती आती है? चार। तो यहाँ पर बच्चों एक से चार की गिनती को अच्छी तरह से हमने पढ़ लिया है और आपने समझ भी लिया है कि किस प्रकार के आपको प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो आप किस प्रकार लिख सकते हैं। यहाँ पर एक बार और हम गिनती पढ़ेंगे। एक, दो, तीन, चार। और यहाँ पर आपको क्या करना है घर पर? यहाँ पर आपको घर पर स्केल की मदद से लाइन ड्रॉ करनी होगी और कितनी बार अंक लिखना होगा? पांच बार। कितनी बार? पांच बार लिखना होगा। किससे लिखना होगा? पेंसिल से, पेन से नहीं, अच्छे अक्षरों में। याद रह गया ना सभी बच्चों को? अब आगे गिनती बढ़ते हैं, आगे नई गिनती सीखनी है ना, तो चलो हम आगे नई गिनती सीखते हैं। यहाँ पर इसे क्या कहेंगे?
पाँच कहेंगे। क्या कहेंगे? इसे पाँच कहेंगे। इसे छ, सात। सात के बाद कौन सी गिनती आती है? आठ। आठ के बाद आठ के बाद कौन सी गिनती आती है? नौ। कौन सी गिनती आती है आठ के बाद? नौ की गिनती आती है। तो हम एक बार और पढ़ लेते। पाँच, छ, सात, आठ और नौ। आपकी जो स्वाप होती है उसमें एक से नौ तक ही गिनती है, है ना? गिनती एक के नौ तक ही गिनती है। इसलिए आपको घर पर पेंसिल से अच्छे अक्षरों में लिखना है और लिखकर मुझे फोटो सेंड करनी है। तो हम आगे की प्रश्न और चलते। आगे है पढ़िए, समझिए और बोलिए। तो उसका गुजराती हुआ વાંચો, સમજો અને બોલો। तो हम बच्चों शुरुआत करते हैं। यहाँ पर है आपकी जो स्वाप होती है उसमें यहाँ पर एक तो लिखा ही हुआ है, लिखा हुआ है ना, यहाँ पर लाइनिंग है, तो यहाँ पर आपको एक की गिनती है अंक में, तो उसके सामने आपको शब्द में लिखना है। किसमें लिखना है? शब्द में लिखना है। एक की गिनती के सामने आपको शब्द में लिखना है। किसमें लिखना है? शब्द में। किसके सामने? जो भी गिनती है उसके सामने उसका जो भी शब्द है वह लिखना है। यहाँ पर क्या लिखेंगे?
एक। क्या लिखेंगे? एक। तो लाइनिंग में हमेशा आपको ऊपर की लाइन में शब्द लिखने हैं। लाइन के ऊपर आपको शब्द लिखने हैं। क्या लिखेंगे? एक। उसी तरह से दूसरी गिनती है दो। कौन सी गिनती है? दो। तो दो के सामने आपको शब्द में लिखना है। क्या लिखेंगे? दो लिखेंगे। क्या लिखेंगे? दो। उसी तरह तीसरी गिनती है तीन। तो तीन के सामने लाइनिंग में आपको बच्चों तीन लिखना है। क्या लिखना है बच्चों? तीन। उसी प्रकार चार की गिनती के सामने आपको क्या लिखना है? चार लिखना है। क्या लिखना है? चार। उसी तरह से हम आगे बढ़ते। यह कौन सी गिनती है? पाँच की गिनती। कौन सी गिनती है? पाँच के सामने क्या लिखोगे? पाँच। किसमें लिखोगे? शब्द में आप सभी विद्यार्थी को लिखना है। उसी प्रकार आगे बढ़ते हैं। आगे है छः। क्या है? छः। उसी प्रकार आगे की गिनती देखिए तो उसमें कौन सा अंक है? सात। क्या लिखा है? सात। तो आपको क्या लिखना है बच्चों? सात। उसी प्रकार यह आठ। तो आपको यहाँ पर लाइनिंग में क्या लिखना है? आठ। उसी प्रकार नौ, तो आपको नौ लिखना है। यहाँ पर दस। तो आपकी बच्चों स्वाप होती है, उसमें यहाँ पर तो लाइनिंग है, उसमें आपको एक, दो, तीन, चार, पाँच लिखना है। और यहाँ पर यहाँ पर आपको बच्चों शब्द में दी हुई है, शब्द में दी हुई है ना, जो लाइनिंग में अंक में दी हुई हो वहां पर शब्द में लिखना है और शब्द में दी गई हो तो उसके सामने आपको किसमें लिखना है? अंक में। किसमें लिखना है? अंक में। अच्छी तरह से आप समझ गए होंगे, समझ गए होंगे ना? उसी तरह आगे बढ़ते हैं बच्चों, हमारी ग्यारह, इसे क्या कहेंगे बच्चों? ग्यारह। तो अगर दो यहाँ पर, यहाँ पर एक और एक दो लगाए तो उसे क्या कहते हैं? ग्यारह। एक के बाजू में दो लगाया जाए तो उसे क्या कहेंगे? बारह। क्या कहेंगे बच्चों? बारह। उसी तरह एक के बाजू में तीन लगाया जाए तो उसे क्या कहेंगे? तेरह। और एक के बाजू में चार लगाया जाए तो उसे क्या कहेंगे? चौदह। और एक के बाजू में पाँच लगाया जाए तो उसे क्या कहेंगे? पंद्रह। एक के बाजू में छः लगाया जाए तो उसे सोलह। उसी तरह एक के बाजू में लगाया जाए तो उसे सत्रह। एक के बाजू में लगाया जाए तो उसे क्या कहेंगे? अठारह। एक के बाजू में नौ लगाया जाए तो उसे उन्नीस और आखिरी में बीस। तो यहाँ पर बच्चों आपकी स्वापोथी में कुछ अलग है, यहाँ पर अंक में दिया हुआ है तो आपको खाली जगह में शब्द में लिखना है, और अगर शब्द में दिया हुआ हो तो आपको किस में लिखना है? अंक में। किस में लिखना है? अंक में। आपको यह बात अच्छी तरह से समझ में आ चुकी होगी। आपको स्वापोथी में लिखना है, लिखोगे ना? अगर अंक में हो तो आपको शब्द में लिखना है और शब्द में हो तो अंक में लिखना है। आपको अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा। हम आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए, एक से दस तथा ग्यारह से बीस तक के अंक क्रम से बोलकर जोड़ते जाइए और देखिए कैसा मजेदार चित्र बनता है। यहाँ पर आपको बच्चों क्या करना है, आपको गिनती तो आती है, है आपको गिनती को क्या करना है, जोड़ना है। क्या करना है? गिनती को अच्छी तरह से आपको जोड़ना है। और आपको यहाँ पर पहले है एक से दस की गिनती, एक से दस की और ग्यारह से बीस की गिनती है ना, वह आपको अच्छी तरह से जोड़ना है। तो आप जोड़ेंगे ना? तो यहाँ पर अच्छी तरह से आपको जोड़ना है। तो यहाँ पर हम किस प्रकार जोड़ते हैं, यहाँ पर उसकी बात कर रहे हैं। यहाँ पर एक, दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद यहाँ पर चार दिख रहा है ना, चार, चार के बाद पाँच, पाँच में यहाँ पर लाइनिंग है ते, पाँच के बाद छः, छः के बाद सात, सात के बाद आठ, आठ के बाद नौ, नौ के बाद दस। तो इसी प्रकार से पेंसिल से आपको बच्चों गिनती को जोड़ना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी ग्यारह, ग्यारह के बाद कौन सी गिनती, ग्यारह के बाद कौन सी गिनती आती है, बारह, बारह के बाद तेरह, तेरह के बाद चौदह, चौदह के बाद पंद्रह, पंद्रह के बाद सोलह, सोलह के बाद सत्रह, सत्रह के बाद अठारह और अठारह के बाद और उन्नीस और आखिरी में बीस। तो उसी तरह से आपको अच्छी तरह से लाइन को जोड़ना है। आप यह प्रश्न अवश्य सीख चुके हैं। और यहाँ पर देखिए, हिंदी अंकों को क्रम से बोलते जाइए, जोड़ते जाइए। तो यहाँ पर उसी तरह से आपको जोड़ना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच के बाद छः तो यहाँ पर दिया ही हुआ है, सात, सात के बाद आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और आखिरी में बीस। उसी प्रकार आपको जोड़ना है। तो बच्चों, आज आपने मेरा वीडियो अच्छी तरह से देख लिया, देखा और अच्छी तरह से बच्चों को समझ में आ चुका होगा। और कई भी अभी भी ऐसे बच्चे हैं जो गृह कार्य है वह नहीं भेजते, तो सभी बच्चों से मेरा अनुरोध है कि मेरा हर रोज वीडियो देखे और गृह कार्य अवश्य मुझे भेजे। आप कई बच्चे ऐसे हैं जो गृह कार्य मुझे भेजते ही नहीं, तो सभी बच्चों से अनुरोध है कि मेरा वीडियो देखें और गृह कार्य अवश्य कीजिए। और सभी बच्चों का धन्यवाद और आभार व्यक्त करती हूँ।